studyiq ias, अब तैयारी हुई affordable।
Hello everyone, I welcome you all to the studyiq education platform. आप सबने कल ये खबर सुनी होगी कि अरविंद पानागरिया जी को 16th finance commission के चेयरमैन के बतौर पे नियुक्त कर दिया गया है, है ना। तो उस कंटेक्स्ट में आज की वीडियो में हम डिटेल में जानेंगे कि फाइनेंस कमीशन है क्या, भारत में कैसे जो टैक्सेस आप लोग पे करते हो वो सेंटर और स्टेट्स के बीच में बांटे जाते हैं। आप नागरिक एक स्टेट के हो, आप भारत के भी नागरिक हो, उस स्टेट में रह के आप काम कर रहे हो, आप स्टेट गवर्नमेंट एम्प्लॉय की तरह टैक्स दे रहे हो, जो भी इनकम टैक्स वगैरह जा रहा है, लेकिन वो कैसे सारे देश में डिवाइड हो रहा है, क्यों इसकी ज़रूरत है, ये भी जानेंगे। क्यों हमारे जो कॉन्स्टिट्यूशन बनाने वाले थे उन्होंने जो इम्पोर्टेंट और ज़्यादा रकम अदा करने वाले टैक्सेस थे वो यूनियन के हाथ में रखे, इसको जस्टिफाई भी करेंगे कि क्यों ये सही है। फिर जानेंगे कि भाई जो टैक्सेस हैं उनकी डिवीजन के लिए जो एक बॉडी बनाई गई फाइनेंस कमीशन, जिसका सोलहवां वर्जन के चेयरमैन बनेंगे अपने अरविंद पानागरिया जी, उसका कॉन्स्टिट्यूशनल बैकग्राउंड क्या है, उसका कॉम्पोजिशन क्या है, क्यों जब भी फाइनेंस कमीशन आता है नॉर्दर्न और सदर्न स्टेट्स के बीच में एक डिबेट छिड़ जाता है, क्यों हमेशा सदर्न स्टेट्स को लगता है कि भाई जो फाइनेंस कमीशन है ये नॉर्दर्न स्टेट्स के फेवर में रहेगा। एंड लास्टली देखेंगे पंद्रहवें फाइनेंस कमीशन ने क्या क्या करा और सोलहवें से हमें क्या उम्मीद रहेगी। एंड लास्टली जो आप लोग सब पूछते हो कि सर यूपीएससी क्या कॉमन uh, पीपल कर सकते हैं क्या, मैं यहाँ पे कॉलेज में पढ़ता हूँ या मास्टर्स कर रहा हूँ या कर रही हूँ, तो मुझे मेरे लिए यूपीएससी है या नहीं, तो I will be explaining you these topic. Last में मैंने यूपीएससी द्वारा ही पूछे गए पांच क्वेश्चंस प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन के फाइनेंस कमीशन के ऊपर रखे हैं, तो लास्ट में हम लोग वो सॉल्व भी करेंगे। ठीक है जी, चलिए इस लेक्चर का पीडीएफ अगर आपको डाउनलोड करना है तो आप इस टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हो, इसको स्कैन कर लेना। The Telegram channel is G S underscore Gill U P S C, right, and Instagram is G S underscore Gill zero seven, and Telegram पे अगर आपको मुझे पर्सनल मैसेज करना है तो यहाँ पे कर लीजिएगा। चलिए, एंड studyiq का जो न्यू ईयर सेल है that is ending today, so on all the courses, foundation course, optional course, I B, C S I R सब पे है सेल। ठीक है जी, चलिए शुरू करते हैं। पहला लॉजिक की जो हम बात कर रहे थे, भारत में फाइनेंस कमीशन की ज़रूरत पड़ती क्यों है, उसके लिए आपको एक शब्द समझना होगा जिसका मत नाम है जी कोऑपरेटिव फेडरलिज्म। कोऑपरेटिव, कोऑपरेटिव तो आपको पता लग गया होगा, कोऑपरेट करके चलना, कोऑपरेशन में चलना, साथ चलना। फेडरलिज्म एक ऐसा मॉडल है, देखो फेडरलिज्म शब्द निकला है शब्द फेडरस से। फेडरस का मतलब होता है कॉन्ट्रैक्ट, मतलब है जी इसका कॉन्ट्रैक्ट। ठीक है, तो एक ऐसा कॉन्ट्रैक्ट कुछ ऐसे यूनिट्स में, यूनिट्स यहाँ पे स्टेट्स और आपका देश है इंडिया, है ना, उनके बीच का कॉन्ट्रैक्ट एंड उनको कोऑपरेटिवली चलना है। इसके लिए कोऑपरेटिव फेडरलिज्म के दो फीचर्स होते हैं।
या भारतीय कोऑपरेटिव federalism की अगर बात करें कि भाई जो ये वाला कॉन्ट्रैक्ट है इसमें सब लोग इंटरडिपेंडेंट होके चलेंगे, हर एक बंदा एक दूसरे के ऊपर डिपेंड है, ऐसा कुछ मॉडल है हमारा। और इस डिपेंडेंस में एक बंदा तो चाहिए ऊपर देखरेख करने वाला, तो हम हमने जो सेंटर है भारत का, मतलब पार्लियामेंट हो गया या यूनियन की सरकार हो गई, सेंटर को बड़े भाई का काम दिया है। अब आप बोलोगे सर कि भाई सेंटर को अगर एक कॉन्ट्रैक्ट है, कॉन्ट्रैक्ट में तो सब पार्टीज बराबर होनी चाहिए, तो सेंटर को बड़े भाई का काम क्यों दिया है? The reason behind that is, मैं ये बात एक्सेप्ट कर लेता हूं कि भाई सेंटर को अगर बिग ब्रदर बनाएंगे तो उससे इकोनॉमिक इम्बैलेंस आएगा, और यही चीज भारत के fiscal federalism में भी शो होती है। fiscal federalism का मतलब है पैसे वैसे का कॉन्ट्रैक्ट, जो टैक्सेशन का कॉन्ट्रैक्ट है, जो हम बात कर रहे हैं कि भाई जो भी टैक्स वैक्स आप देते हो वो सेंटर और स्टेट्स में कैसे बढ़ता है, that is fiscal federalism in India, right. Economic imbalance इस तरह से आता है कि भाई जितने भी टैक्सेस हैं, जितने भी टैक्सेस की आप बात करो, जिनमें आमदन ज़्यादा होती है, है ना, जिनको आप बड़े बड़े टैक्स बोलते हो, जिससे पैसा ज़्यादा आता है, वो सब के सब हमने यूनियन या सेंटर की सरकार को दिए हुए हैं, और बाकी कम वाले वो स्टेट के पास हैं। लेकिन हम इस चीज़ को जस्टिफाई भी करेंगे कि भाई ऐसा नहीं है कि ये चीज़ गलत है अगर यूनियन के पास है, यूनियन के पास होने भी चाहिए। क्यों? जब भारत ने एज अ इंडिपेंडेंट नेशन अपनी जर्नी शुरू करी थी उन्नीस सौ सैंतालीस में, तो भारतीय स्टेट्स के हालात बहुत बुरे थे। उस वक्त के ऊपर सेंटर को एक बड़े भाई का काम करना था उनको डेवलप करने के लिए, क्योंकि आज भी अगर आप देखो, you compare the states of Gujarat and Maharashtra, उनको कंपेयर करिए with the states of Chhattisgarh, Jharkhand और उड़ीसा, यहाँ पे आपको रीजनल इम्बैलेंस दिख रहा है ना। एक ईस्ट की स्टेट्स रीजनली थोड़ा बैकवर्ड हैं, या बैकवर्ड लगा लीजिए इकोनॉमिकली बैकवर्ड हैं, और महाराष्ट्र गुजरात वाले they are economically very powerful. तो यहाँ पे बैलेंस का काम कौन करेगा? सेंटर। तो इस वजह से रीजनल इम्बैलेंस को एड्रेस करने के लिए हमने ये चीज़ रखी है। ऑल्सो जब भारत ने स्टार्ट करा था, आपको याद होगा नीति आयोग की जगह पे पहले प्लानिंग कमीशन होता था और भारत में सेंट्रलाइज्ड प्लानिंग चलती थी। अभी प्लानिंग अगर सेंट्रलाइज्ड चलेगी तो पैसा ज़्यादा उसके पास होना चाहिए जो सेंटर में बैठा है, जो प्लान कर रहा है सब कुछ। सो वो भी रीज़न है कि भारत में जो अपना फिस्कल इम्बैलेंस है, है ना, या fiscal federalism में सेंटर की तरफ ज़्यादा झुकाव है, वो जस्टिफाइड है। समझ गए? इस वजह से हमें एक न्यूट्रल बॉडी चाहिए अभी जो डिवाइड करेगी कि भाई कितना जो यूनियन, क्योंकि बड़ा पैसा तो यूनियन कलेक्ट कर रहा है, कितना पैसा यूनियन स्टेट्स को देगा, इसके लिए हम बनाते हैं फाइनेंस कमीशन।
अगली बात बढ़े कि भाई अगर हम देखें कि नॉर्मली तो जो अब बेसिकली भारतीय संविधान में ये प्रावधान है, एक स्केड्यूल है जिसका नाम है स्केड्यूल सेवन, उसके अंदर तीन तरह की लिस्ट बनाई गई है। एक है स्टेट्स की लिस्ट, मतलब वो चीज़ें जिनके ऊपर स्टेट्स की पावर होगी। दूसरी है सेंट्रल लिस्ट जिसके ऊपर सेंटर की पावर होगी, and third is your concurrent list. जो चीज़ें स्टेट लिस्ट में आती हैं स्टेट गवर्नमेंट का उनके ऊपर अधिकतर अधिकार होता है कि वो उनके ऊपर टैक्स लगाएगा। जो यूनियन लिस्ट में आती हैं चीज़ें उनके ऊपर यूनियन टैक्स लगाता है। लेकिन सारे के सारे यूनियन टैक्स, जितनी चीज़ों पे भी यूनियन टैक्स लगाता है, उनमें से तीन चीज़ों को छोड़कर, वो three things are cess, surcharge and IGST. इन तीन चीज़ों को छोड़ के जितने भी यूनियन के टैक्स हैं वो सारे के सारे टैक्स यूनियन अपने और जितनी भी भारत की स्टेट्स हैं उन सब में डिवाइड करता है। अब यूनियन और स्टेट्स के बीच में कितनी डिवीजन होगी, लेट से यूनियन को सौ रुपया इकट्ठा हुआ, ठीक है, तो यूनियन अपने पास लेट से बयालीस, लेट से पचास रुपए रख रहा है और पचास रुपए भारत की सारी की सारी स्टेट्स को डिवाइड कर रहा है। इसको बोला जाता है जी वर्टिकल डेवोल्यूशन। बस इसको एक कीवर्ड दे दिया है वर्टिकल डेवोल्यूशन, कि भाई मैं पचास रुपए रखूंगा और भारत की जितनी स्टेट्स हैं उनके लिए पचास रुपए। अभी स्टेट्स बोलेंगे जी हम अपना अपना शेयर कैसे रखें, उसके लिए जब ये वाले पचास रुपए भारत की अट्ठाईस स्टेट्स में डिवाइड होंगे उसको बोला जाता है हॉरिजॉन्टल डेवोल्यूशन। क्या बोला जाता है जी? हॉरिजॉन्टल डेवोल्यूशन। बस ये दो शब्द याद रखिएगा, वर्टिकल मतलब सेंटर और स्टेट्स के बीच में, जब स्टेट्स को अपनी रकम मिल गई वो आपस में बांटेंगी, that is horizontal devolution. Finance commission जो बॉडी है वो दोनों को कितना कितना जाएगा, वो दोनों वर्टिकल डेवोल्यूशन भी देता है, हॉरिजॉन्टल डेवोल्यूशन भी देता है। चलिए let's move on the next thing. तो फाइनेंस कमीशन की बात कर लेते हैं। भारत का, भारतीय संविधान का जो आर्टिकल नंबर 280 है, 280, वो फाइनेंस कमीशन का प्रावधान देता है कि भाई फाइनेंस कमीशन बनाइए। बोलता है कि भाई finance commission is a quasi judicial body, और कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी मतलब कुछ ऐसी बॉडीज होती हैं जो भारतीय संविधान में मेंशन हैं, कुछ ऐसी बॉडीज हैं जो भारतीय संविधान में मेंशन नहीं है। भारत का पार्लियामेंट कुछ एक्ट पास करके उनको लेके आता है, उनको हम नॉन कॉन्स्टिट्यूशनल या स्टैट्यूटरी बॉडीज बोल देते हैं, ठीक है। तो ये कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है। आ, जो अपने प्रेसिडेंट जी हैं, भारत के प्रेसिडेंट हैं, वो हर एक पाँच साल बाद इस बॉडी को बनाते हैं, ठीक है। उसी के चलते हुए अभी वाली ये बॉडी बनी है।
देन रिपोर्ट इसकी एडवाइजरी होती है, जो भी ये रिपोर्ट्स देगा कि भाई ऐसा नहीं है कि इसने बोल दिया इतने पैसे देने हैं तो वो देने ही देने हैं। रिपोर्ट इसकी एडवाइजरी है, बाइंडिंग नहीं है। मेंबर्स इसके जितने भी होंगे, तो एक क्वेश्चन ये होता है कि देखो री अपॉइंटमेंट का इशू, मान लीजिए कोई सुप्रीम कोर्ट के जज हैं, है ना, या कोई और भी पोस्ट है, let's say any X Y Z post है, वहाँ पे री अपॉइंटमेंट का मुद्दा क्यों आपको देखने को मिलता है? क्योंकि अगर उस बंदे को ये होगा ना मुझे फिर से इस पोस्ट पे आना है, तो मोस्ट प्रोबेबली चांसेस हैं कि भाई वो जो पावर में होगी गवर्नमेंट उसको फेवर करेगा अगली रीअपॉइंटमेंट के लिए, ठीक है। तो कई जो ऐसी क्रिटिकल पोस्ट होती हैं वहां पे रीअपॉइंटमेंट रखी ही नहीं जाती, लेकिन फाइनेंस कमीशन के members are eligible for reappointment. पहला भारत का फाइनेंस कमीशन उन्नीस सौ इक्यावन में बना था एंड चेयरमैन थे उसके केसी नियोगी जी, ये याद रखिएगा, ठीक है। चलिए उसके बाद जो इसके काम है, प्रेसिडेंट जी को इसने रिकमेंड करना है किस किस चीज़ों के लिए। Number one, distribution of net proceeds of taxes between centre and states, कि भाई सेंटर को कितना पैसा जाएगा यूनियन टैक्सेस की कलेक्शन में से और स्टेट्स को कितना पैसा जाएगा, पहली चीज। दूसरी, principles to govern grants in aid from centre to states, मतलब मान लीजिए कि भाई स्टेट्स को कुछ पैसा गया लेकिन बेचारों का पैसा खर्च हो गया या किसी और चीज़ के लिए उन्हें पैसा चाहिए, है ना, तो जो एक्स्ट्रा पैसा जाता है उनको ग्रांट्स इन एड बोला जाता है। तो ये भी बताता है कि भाई कितनी ग्रांट्स इन एड जानी चाहिए, ठीक है। उसके बाद measures to augment consolidated fund of states to supplement resources of local bodies on the basis of recommendations made by SFC। तो अभी आप हायरार्की स्ट्रक्चर समझिए, जैसे सेंटर है, सेंटर के नीचे स्टेट्स आ गई, स्टेट्स का अपना नीचे हायरार्की है लोकल बॉडीज। तो ये स्टेट के बीच का जो स्टेट्स में स्टेट फाइनेंस का, जैसे हमारा फाइनेंस कमीशन है, स्टेट्स में स्टेट फाइनेंस कमीशन होता है, ये स्टेट फाइनेंस कमीशन को भी सलाह देता है कि भाई कैसे आप कंसोलिडेटेड फंड ऑफ स्टेट को भरो ताकि जो आपका नीचे वाली पंचायती राज गवर्नमेंट है या म्यूनिसिपैलिटी है उसको आप कैसे फंड्स दे पाओ, ये भी इसका काम है। एंड एनी अदर मैटर्स जो प्रेसिडेंट जी रेफर करते रहते हैं वो हम देखेंगे पंद्रहवें फाइनेंस कमीशन में कि प्रेसिडेंट जी ने क्या क्या रेफर करा है, ठीक है। चलिए क्वालिफिकेशन एंड सिलेक्शन प्रोसीजर पे जल्दी से नज़र मार लेते हैं। इसमें एक चीज़ सबसे इंपॉर्टेंट जो आपको याद रखनी है कि भाई फाइनेंस कमीशन ज़रूर मेंशन है संविधान में, पर फाइनेंस कमीशन के मेंबर्स की क्वालिफिकेशन और उनका सिलेक्शन प्रोसीजर क्या होगा ये बिल्कुल मेंशन नहीं है। कॉन्स्टिट्यूशन सिर्फ इतना लिख के छोड़ देता है कि इनकी क्वालिफिकेशन और सिलेक्शन प्रोसीजर पार्लियामेंट डिसाइड करेगा। और एक चीज़ याद रखिएगा, भारतीय पार्लियामेंट कोई भी चीज़ बिना लॉ पास करे नहीं कर सकता, ठीक है। जो भी संविधान में मेंशन है, अगर संविधान पार्लियामेंट को कुछ भी पावर दे रहा है वो हमेशा एक लॉ ला के ही उसको करेगा, ठीक है जी। तो पार्लियामेंट डिसाइड्स, कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं लिखा, पार्लियामेंट को डिसाइड करना था, इसी वजह से वो फाइनेंस कमीशन एक्ट लेके आया उन्नीस सौ इक्यावन का, जिसमें उसने बोला है कि भाई कोई कमेटी वमेटी नहीं होगी, क्योंकि यूजुअली कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज जितनी भी हैं उनको सेलेक्ट करने के लिए कमेटी बनती है। जैसे अभी आपने इलेक्शन कमीशन का मुद्दा सुना होगा कि भाई किसकी किसकी कमेटी बने, इसमें कोई कमेटी सिस्टम नहीं है, ठीक है। सिर्फ बोला गया है कि भाई जो इसके चेयरमैन होंगे उस बंदे को एक्सपीरियंस होना चाहिए पब्लिक अफेयर्स में। इसके चार दूसरे और मेंबर्स होंगे, उनमें से एक member should be high court जज, वो हो भी सकते हैं या हाई कोर्ट जज बनने की क्वालिफिकेशन जो है, जो चाहिए वो रखते हैं अपने पास, या वो थे हाई कोर्ट के जज। तीनों सिचुएशंस में he can be the member. दूसरे, एक ऐसा बंदा जिसको फाइनेंस की बहुत तगड़ी नॉलेज है, he should be the member. Third person, उनको नॉलेज होनी चाहिए किसकी, इकोनॉमिक्स की, ठीक है। एंड चौथे बंदे को एक्सपीरियंस होना चाहिए फाइनेंशियल मैटर्स और एडमिनिस्ट्रेशन में। बस इतना लिखा गया है। ये है जी आपकी कॉम्पोजिशन फाइनेंस कमीशन की। अभी बात शुरू करते हैं जी पंद्रहवें फाइनेंस कमीशन की। पहले पीपल देख लेते हैं कौन कौन पैनल में था। सबसे पहले एन के सिंह, ये चेयरमैन थे। फिर शक्तिकांता दास, ये इनका आरबीआई गवर्नर के रूप में आपने नाम सुना होगा। Then we have Ashok Lahiri, ये भी पहले फॉर्मर चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर थे, इकोनॉमिक सर्वे के साथ रिलेटेड जो बॉडी है। देन रमेश चांद, ये भी नीति आयोग के मेंबर थे। एंड अनूप सिंह, ये जॉर्ज टाउन यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर थे, राइट। अभी वाले जो अपने हैं, he is also been vice chairman, जो अरविंद पानागरिया जी हैं ये वाइस चेयरमैन रहे नीति आयोग के, राइट। उसके बाद <coughs> जो फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन के बारे में आपको एक बात जाननी है। ओरिजिनली फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन को बोला गया था कि भाई जो आपकी रिकमेंडेशंस होंगी वो आप एक अप्रैल 2020 से लेके 31 मार्च 2025 तक दोगे, ठीक है। तो इसका मतलब एक बात यहां से आप सीधी याद रख लीजिए कि अभी हमारे पास जो अगली तारीख आएगी वो आएगी जी इकतीस जीरो तीन दो हज़ार पच्चीस की। मतलब यहां तक इनकी रिकमेंडेशंस खत्म हो जानी थी, इसके बाद हमें नई बॉडी की जरूरत पड़नी थी। लेकिन सोलहवें फाइनेंस कमीशन के बारे में लिखा है क्या कि भाई आपकी जो भी रिकमेंडेशंस हैं वो एक चार दो हज़ार छब्बीस से शुरू होंगी। तो मतलब एक साल का गैप पड़ गया। अभी ये क्या मामला है? तो ओरिजिनली जब ये बना था फाइनेंस कमीशन तो इसको पाँच साल के लिए ही रिकमेंडेशंस के लेने के लिए बोला गया था, लेकिन फिर आ गया कोविड। इस वजह से मोदी गवर्नमेंट ने इन्हें बोला कि भाई आप दो रिपोर्ट्स दीजिए। पहली रिपोर्ट जो आप दोगे वो सिर्फ एक साल के लिए रहेगी, उसकी रिकमेंडेशंस एक साल के लिए हम मानेंगे, उसके बाद पाँच साल के लिए वो फिर से नॉर्मली चलेगा। तो पहली रिपोर्ट इनकी चली एक अप्रैल 2020 से इकतीस मार्च 2021 तक। फिर जो अपनी नॉर्मल रिपोर्ट थी एक अप्रैल 2021 से इकतीस तीन दो हज़ार छब्बीस तक, और फिर एक अप्रैल 2026 पे जो अपना अरविंद पानागरिया जी का कमीशन है उनकी सिक्सटीन फाइनेंस कमीशन की रिकमेंडेशंस एप्लीकेबल हो जाएंगी। इनकी रिपोर्ट का नाम याद रख लीजिएगा, finance commission in Covid times, ये इनकी रिपोर्ट का नाम था, ठीक है। चलिए अब देखते हैं जी कि भाई फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन का टर्म्स ऑफ रेफरेंस क्या था। टर्म्स ऑफ रेफरेंस कहने का मतलब है कि जैसे हमने देखा प्रेसिडेंट जी इस बॉडी को बताते हैं आप क्या क्या करोगे, ये बॉडी को कुछ प्रेसिडेंट जी हिदायतें देते हैं, इनको बोला जाता है इनका टर्म्स ऑफ रेफरेंस, कि इनको किन चीज़ों को मद्देनजर रखते हुए रिपोर्ट बनानी है। फिर फाइनेंस कमीशन उन चीज़ों को मद्देनजर रखते हुए रिपोर्ट बनाता है, रिपोर्ट बना के देता है प्रेसिडेंट जी को। प्रेसिडेंट जी वो रिपोर्ट लेके जाते हैं पार्लियामेंट में एंड उनको दे देते हैं एंड टेबल कर देते हैं, फिर हाउस उसके ऊपर वोटिंग करता है एंड उसको पास कर देता है। ये प्रोसीजर चलता है, ठीक है। President ji appoint the commission, commission report बनाएगा, प्रेसिडेंट जी को वापस देगा, प्रेसिडेंट जी पार्लियामेंट में, पार्लियामेंट उसको पास करेगा and then it is good to go. चलिए अब देखते हैं पंद्रहवें फाइनेंस कमीशन जो अभी चल रहा है, which can be your UPSC preliminary question, उसके टर्म्स ऑफ रेफरेंस क्या थे। सबसे पहले बोला कि भाई यूनियन टैक्सेस, जितने भी यूनियन टैक्सेस हैं, अब आपको पता चल गया होगा तीनों को छोड़ के, सेस सरचार्ज एंड आईजीएसटी को छोड़ के, उनका वर्टिकल डेवोल्यूशन करना है स्टेट्स को। वर्टिकल डेवोल्यूशन मतलब वो 50-50 वाला, right, and its horizontal distribution among the states. हमने दोनों देख लिया, अब आपको समझ आ गया होगा पॉइंट। दूसरा, unions grants in aid to the states, ये भी हमने कर लिया कि ग्रांट्स इन एड क्या है। तीसरा था how to augment state governments consolidated funds to help PRI and ULBs, वही पंचायती राज एंड म्यूनिसिपैलिटीज को ऑगमेंट करने के लिए स्टेट गवर्नमेंट्स अपने कंसोलिडेटेड फंड को कैसे स्ट्रॉन्ग रखें, ये भी अब प्रेसिडेंट जी ने बोला फाइनेंस कमीशन, आप बताइए। उसके बाद यहां से इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि ये वाली तीन तो सारे के सारे जितने भी फाइनेंस कमीशन बनेंगे उनको ये बात तो बतानी बतानी है, इंपॉर्टेंट यहां से हो जाता है। इस वाले फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन को जो पहली हिदायत मिली थी प्रेसिडेंट जी द्वारा इस साल की स्पेशल, वो थी कि भाई अब से आप सेंसस 2011 को मद्देनजर रखते हुए पॉपुलेशन को काउंट करोगे। देखो, एक क्राइटेरिया जब सेंटर स्टेट और स्टेट्स के बीच में पैसा डिवाइड करना है होता है पॉपुलेशन का, क्योंकि जिस स्टेट में ज़्यादा पॉपुलेशन है उस स्टेट को जो हमने मान लीजिए जैसे हमने देख लिया था पचास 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 रुपए जब स्टेट्स में डिवाइड होंगे तो आपको लॉजिकल नहीं लगता कि भाई जिस स्टेट में ज़्यादा लोग हैं उसको पचास रुपए का ज़्यादा शेयर जाना चाहिए, बात तो लॉजिकल है, ठीक है। लेकिन यहीं से ही ना आपका एक डिबेट उठता है नॉर्थ वर्सेस साउथ का डिबेट। अभी बात यह है कि भाई 1970-71 के दशक में बेसिकली देश हमारा जाने लगा था पॉपुलेशन कंट्रोल की तरफ, तो देश में एक लहर थी। उस वक्त से लेके अब तक जो सदर्न स्टेट्स हैं या साउथ वाली स्टेट्स हैं, केरला, कर्नाटका, तमिलनाडु, इन्होंने बहुत एफर्ट्स करे हैं अपनी पॉपुलेशन को कंट्रोल करने के लिए। और अगर ये बात देखी जाए तो ये बात अच्छी भी है, क्योंकि अगर पॉपुलेशन बूम करती जाएगी तो एक दिन हमारे देश की जितनी कैपेसिटी है वो खत्म हो जाएगी, है ना। तो उस मामले में सदर्न स्टेट्स ने काम तो अच्छा करा, लेकिन अब अच्छा काम करके उन्हें जुर्माना देना पड़ रहा है, because the states like UP, Bihar etcetera जिन्होंने पॉपुलेशन कंट्रोल पे काम ही नहीं करा, उनको इस फाइनेंस कमीशन ज्यादा पैसा देगा, तो ये इनको प्रॉब्लम है। तो इस वजह से आप देखोगे कि भाई 2011 सेंसस इस्तेमाल में ना आए सदर्न स्टेट्स को, ये बहुत तगड़ी प्रॉब्लम है। इनको है कि पहले का सेंसस 1971 वाले सेंसस से पॉपुलेशन लीजिए आप, अभी वाले सेंसस से मत लो, राइट। तो this is their debate. Moving forward, second जो इन्होंने बताया, कहते हैं कि भाई प्रेसिडेंट जी बोले फाइनेंस कमीशन को कि while allotting money finance commission should keep in mind union's responsibility for new new India 2020 vision, 2022 vision. मतलब जब आप पैसा दे रहे होगे तो जो यूनियन की सरकार एक नया भारत बनाने का विजन रख रही है, जिसके तहत उसकी कुछ स्कीम्स चल रही हैं, जैसे स्वच्छ भारत, डिजिटल इंडिया, पीएम जन आरोग्य, है ना, जो स्टेट्स इनमें ज्यादा बेहतर परफॉर्म कर रही हैं उनको ज्यादा पैसा दीजिए।
बिकॉज वो न्यू इंडिया का विजन पूरा कर रही हैं। पर यहाँ पे प्रॉब्लम ये आती है, जैसे मैं आपको छोटी सी एग्जाम्पल देता हूँ। पंजाब गवर्नमेंट ने आयुष्मान भारत अभी तक, आयुष्मान भारत स्कीम है जो अभी तक वो फुली इंप्लीमेंट नहीं करी है। द रीजन बिहाइंड, इससे पहले कांग्रेस की सरकार थी, moving forward we have Aam Aadmi Party, है ना। तो यहाँ पे प्रॉब्लम क्या आएगी, वो स्टेट्स जिनकी पार्टी की आइडियोलॉजी सेंटर की पार्टी के साथ ज्यादा मैच करती होगी वो इन स्कीम्स को ज्यादा अच्छे से इंप्लीमेंट करेगी उसी सेम बैनर के नीचे, है ना। तो इस वजह से यहाँ पे डिबेट उठता है BJP versus non BJP states का, कि फिर बीजेपी स्टेट्स को ज्यादा पैसा एलोकेट करेंगे ये, क्योंकि वो अच्छे से सेंटर की सरकार की पॉलिसीज को इंप्लीमेंट कर रहे होंगे। ये सेकेंड डिबेट उठता है। तीसरा, आप ऐसे कुछ मेजर्स, प्रेसिडेंट जी फाइनेंस कमीशन को बोले ऐसे कुछ मेजर्स रिकमेंड करिए जिससे फिस्कल डिसिप्लिन स्लैश कंसोलिडेशन आ पाए यूनियन स्लैश स्टेट गवर्नमेंट के पास। मतलब कि भाई जो स्टेट्स फिस्कल कंसोलिडेशन कर रही हैं, मतलब पॉपुलिस्ट स्कीम नहीं चला रही। पॉपुलिस्ट स्कीम का मतलब होता है जिनका लॉन्ग टर्म बेनिफिट नहीं है, शॉर्ट टर्म में लोगों की वोट लेने के लिए वो फ्रीबी स्कीम, पॉपुलिस्ट स्कीम चला रही हैं, उनको भी आप सख्त ध्यान में रखिएगा इनको पैसे देते वक्त, ठीक है। मूविंग फॉरवर्ड, ये बोलते हैं कि भाई should union continue to provide revenue deficit grants to states. तो जो हमने यहाँ पे बात करी थी ना ग्रांट्स इन एड, ये कई तरीके की होती हैं। अभी हर एक स्टेट का बेसिकली एक खर्चा है, जैसे आपकी सैलरी जितनी आती है वो सैलरी आपका रेवेन्यू है और आपका जितना खर्चा है वो आपका एक्सपेंडिचर है। सिमिलरली स्टेट्स को जो ये पैसा मिल रहा है ना, अभी यहाँ से मिल रहा है, अपने टैक्स कलेक्ट कर रहे हैं, ये उसका रेवेन्यू है, स्टेट का खर्चा भी होगा। अभी स्टेट्स पॉपुलिस्ट स्कीम लाके, फ्रीबी स्कीम लाके अपना पैसा लगाती रहे और फिर जो उसका रेवेन्यू इकट्ठा हो रहा है वहां पे उसको डेफिसिट आ जाए, तो क्या यूनियन को स्टेट्स की जो रेवेन्यू डेफिसिट को पूरा करते के लिए जो वो ग्रांट्स देता है वो कंटिन्यू करनी चाहिए या स्टेट्स को सबक सिखाना चाहिए, है ना। तो इस बातों को भी एक्सप्लोर करिए। ये चीज़ उन्होंने यूनियन के और स्टेट के दोनों के लिए बोली है कि भाई ऐसा मत करो कि जितनी तुम्हारी आमदन है उससे ज़्यादा खर्च करके तुम लोग लोन लेते रहो, यू शुड बर्डन. इस चीज़ को भी देखो फाइनेंस कमीशन तो। उसके बाद उन्होंने बोला कि how to finance the disaster management initiatives. जैसे अभी अभी तमिलनाडु में अपना एनोर के पास ऑयल स्पिल हो गया था, है ना, कहीं पे सुनामी आ गई, भूचाल आ गया, अर्थक्वेक आ गया, इन सब के लिए मैनेज करने के लिए एक डिजास्टर मैनेजमेंट का फंड भी बनाओ फाइनेंस कमीशन, कुछ ऐसा भी देखिए आप। उसके बाद मूविंग फॉरवर्ड वो बोला कि भाई स्टेट्स को परफॉर्मेंस बेस्ड इंसेंटिव्स दीजिए कि भाई देखो किस स्टेट ने इस साल ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी चोरी करने वालों को पकड़ा है, किस स्टेट ने अच्छे से टैक्स कलेक्शन वगैरह करी है, उन सब परफॉर्मेंस बेस्ड इंसेंटिव्स को देख के स्टेट गवर्नमेंट्स को जो आप पचास रुपए बांट रहे हो वो बांटिए। 2019 की जुलाई में एक और सजेशन आता है प्रेसिडेंट जी की तरफ से।
वो ये था कि भाई आप ऐसे करो, डिफेंस और इंटरनल सिक्योरिटी के लिए कुछ ऐसा फंड बनाने का सोचो जो नॉन लैप्सेबल हो। नॉन लैप्सेबल का मतलब होता है कि एक साल में मान लीजिए 100 करोड़ रुपए आपको एलोकेट करे गए, लेकिन आपने 100 करोड़ रुपए पूरे नहीं खर्च पाए, आपके पास अभी भी 25 करोड़ बचा है, तो वो 25 करोड़ आपके अगले साल वाले 100 करोड़ मतलब 125 करोड़ में शिफ्ट हो जाएगा। अगर ये फंड लैप्सेबल होता तो वो 25 करोड़ चला जाता सरकार के पास वापस ही, एंड 100 करोड़ अगले साल फिर से आता, राइट। तो बोल रहे हैं कि भाई एक नॉन लैप्सेबल फंड कोई डिफेंस एंड इंटरनल सिक्योरिटी के लिए लेके आओ। उसके बाद जब ये फाइनेंस कमीशन बना था 2019 की अक्टूबर में, आपको पता है जम्मू कश्मीर आर्टिकल 370 रद्द कर दिया गया एंड जम्मू कश्मीर और लद्दाख की बना दी गई दो यूटीज। तो इन्होंने बोला कि भाई अब पहले जम्मू कश्मीर वाज वन स्टेट, तो आपको उनतीस स्टेट्स में पैसा बांटना था, लेकिन अब जम्मू कश्मीर और लद्दाख बन गई हैं दो यूटीज, वो तो यूनियन की टेरिटरीज हैं, अब आपको पैसा बांटना है 28 स्टेट्स में, तो आप कुछ ऐसा मैकेनिज्म देखो जिससे ये चीज़ एडजस्ट हो पाए। तो हम देखेंगे वो चेंज भी वो क्या लेके आए, ठीक है। उसके बाद बोले कि भाई आप सेंटर और स्टेट्स का कर्जा कितना है, उनका डेट लेवल, उनको रिव्यू करिए एंड उनको एक रोड मैप रिकमेंड करिए कि कैसे आप ये जल्दी जल्दी उतार सकते हो, right. Moving forward, performance based incentives for states based on power sector, adoption of DBT, solid waste management, जो हम ऊपर बात कर रहे थे, ठीक है, कि सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट को लेके, एग्रीकल्चर रिफॉर्म्स को लेके, सड़कें कितनी बनी हैं, डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर वो कर रहे हैं नहीं, जैसे मनरेगा की पेमेंट ऑनलाइन जा रही है या नहीं जा रही है, this all activities. And lastly आप ये पढ़िए कि भाई जीएसटी जो सरकार लेके आई थी, है ना, 2017 के करीब, उसका इंपैक्ट क्या रहा है, what is the impact of GST. तो ये थे इसके टर्म्स ऑफ रेफरेंस। इन चीज़ों को ध्यान में रखते हुए सबसे पहले बात करते हैं वर्टिकल डेवोल्यूशन की, ठीक है। तो वर्टिकल डेवोल्यूशन में पहले एक ट्रेंड नोटिस करिए। ग्यारहवें फाइनेंस कमीशन ने उनतीस दशमलव पांच परसेंट, मतलब कि जैसे हमने देखा था ना यहाँ पे <laughs> कि 50-50 हो गए थे, है ना, 50 टू यूनियन 50, इसने क्या करा, इसने मतलब मान लीजिए आप 70.5 दे दिया किसको, यूनियन को, एंड 29.5% किसको दे दिया, स्टेट्स को। तो इसका मतलब ये है उसने 29.5%, बारहवां फाइनेंस कमीशन आया उसने 30.5% वर्टिकल डेवोल्यूशन करी स्टेट्स को। तेरहवां फाइनेंस कमीशन आया उसने बत्तीस बत्तीस प्रतिशत करी। चौदहवें फाइनेंस कमीशन ने 42% करा। यहां पे भी अभी एक डिस्प्यूट आएगा क्योंकि पंद्रहवां फाइनेंस कमीशन आपको दिख रहा है there is a continuous rise, चीजें ऊपर जा रही हैं, है ना, लेकिन यहां पे चौदहवें और पंद्रहवें फाइनेंस कमीशन में एक डिफरेंस आएगा, ये वाली चीज कम करने जा रहा है। तो ये फाइनेंस कमीशन फोर्टीन्थ ने 42% डिवॉल्व करा था, इसने कितना करा, 41%। अभी उसका कारण क्या था जल्दी से याद करिए। हमने देखा था ना अक्टूबर ट्वेंटी नाइनटीन में प्रेसिडेंट जी ने बोला था कि भाई अब दो यूटीज और आ गई हैं, एक स्टेट कम हो गई है। तो इस फाइनेंस कमीशन ने क्या करा, 42% था तब जम्मू एंड कश्मीर स्टेट होती थी, इसने क्या करा, एक परसेंट अलग से निकाल दिया उन दोनों के लिए और दे दिया वो सेंटर को कि भाई अब यूनियन की टेरिटरी है तो जम्मू कश्मीर एंड लद्दाख की जो यूनियन टेरिटरी है उसको आप एक परसेंट फंड से मैनेज करो, इक्यालीस प्रतिशत हम अट्ठाईस स्टेट्स में बांटेंगे। तो ये इसका लॉजिक था जी, आपको याद रखना है। पंद्रहवें फाइनेंस कमीशन ने प्रतिशत कम करा। क्लियर? चलिए, ये हो गई बात जी अपनी वर्टिकल डेवोल्यूशन की। तो मतलब अभी जम्मू कश्मीर एंड लद्दाख का अगर यूपीएससी पूछ लेता है कि भाई प्रतिशत जो फंड है जो अपना फाइनेंस कमीशन डिवॉल्व करता है वो कहां से जाएगा, सेंटर से, कितना, एक परसेंट। उसके बाद आता है जी हॉरिजॉन्टल डिवीजन कि भाई स्टेट्स के बीच में पैसा कैसे बांटना है। फोर्टीन्थ फाइनेंस कमीशन की अपनी अपनी कुछ ये पांच कैटेगरीज थी जिनके बेसिस के ऊपर वो डिवॉल्व करता था, एंड फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन की कुछ अपने पास छह कैटेगरीज हैं जिनके बेसिस के ऊपर वो डिवॉल्व करता है स्टेट टू स्टेट। मतलब पहले हो रहा था लेट्स से यूपी, हरियाणा, पंजाब, राजस्थान और सेंटर के बीच में जो हमने पहले देखा। अब दिस इज बिटवीन, अगर सब स्टेट्स को मिल गए हैं इकतालीस रुपए, इकतालीस रुपए स्टेट्स अपने अंदर कैसे बांटेंगी, तो वो फाइनेंस कमीशन डिसाइड करता है हॉरिजॉन्टल डेवोल्यूशन से। चलिए, चौदहवां फाइनेंस कमीशन का पहला क्राइटेरिया ये था कि भाई इनकम डिस्टेंस का। इनकम डिस्टेंस का मतलब क्या है, इनकम दूरी मतलब आप सिंपल भाषा में समझिए, वो क्या देखेगा, स्टेट गवर्नमेंट की आमदन को लेगा। मतलब स्टेट गवर्नमेंट का एक आपको कॉन्सेप्ट पता होगा इकोनॉमी का, जीडीपी, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, कि भाई एक देश की बाउंड्री में एक फाइनेंशियल ईयर में कितनी चीजें प्रोड्यूस हुई, कितने गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस हुए, दैट इज जीडीपी, राइट। ऐसा ही स्टेट की टेरिटरी में भी हुआ होगा, उसको जीएसडीपी बोला जाता है। तो जीएसडीपी का एक आंकड़ा लेके उसको स्टेट की पॉपुलेशन के साथ डिवाइड कर दिया जाता है। डिवाइड करके जो भी नंबर आएगा, ठीक है, वो सब स्टेट्स का एक जगह पे इकट्ठा करके रख लिया जाता है, ठीक है। उसके बाद इसके अकॉर्डिंग जितनी स्टेट गरीब होगी, है ना, जितना स्टेट का ये ये वाला आंकड़ा कम आएगा, मतलब उतना वो स्टेट गरीब है दूसरे से, जितनी स्टेट गरीब उतना उसको पैसा ज्यादा मिलेगा। And this income distance accounts for fifty percent of the criteria, ठीक है। अगला इसमें याद रखना, इसमें इनकम डिस्टेंस 50% से कम करके 45% कर दिया गया है फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन में, पहला क्राइटेरिया, ठीक है जी। तो पहला इस बेसिस पे मिलता है कि स्टेट्स का इनकम डिस्टेंस देखा जाता है, जिस स्टेट का इनकम डिस्टेंस ज्यादा होगा, आ, कम होगा, आ, उसको उतना पैसा ज्यादा मिला जाएगा। चलिए, सॉरी, ज्यादा होगा उतना उतना पैसा ज्यादा मिलेगा। Area, more area more money, मतलब जितना ज्यादा बड़ा स्टेट का एरिया उतना ज्यादा स्टेट को पैसा मिलेगा। तो मतलब राजस्थान को ज्यादा पैसा मिलेगा पंजाब को, आंसर इज राजस्थान। तो इस क्राइटेरिया के ऊपर 15% रखा जाता है, राइट। एरिया इसमें भी पंद्रह पंद्रह प्रतिशत है, ठीक है। तो both are same in nature, ठीक है जी। मूविंग फॉरवर्ड, पॉपुलेशन, याद है 1971 के दशक से सदर्न स्टेट्स ने शुरू करा है पॉपुलेशन को कंट्रोल करना, राइट। तो चौदहवें फाइनेंस कमीशन तक 1971 सेंसस के बेसिस के ऊपर 17% दिया जाता था और 2011 सेंसस के बेसिस के ऊपर 10% दिया जाता था। ये 10% मैं आपको बताता हूं क्यों दिया जाता था, क्योंकि ये भी तो हो सकता है लेट से कि भाई ओडिशा झारखंड की मैंने पॉपुलेशन देख ली 1971 में। Now what happened, Odisha Jharkhand के साथ ही एक स्टेट है लेट से वेस्ट बंगाल, या आप मान लीजिए मुंबई, तो वहां की majority of the population development को देखते हुए शिफ्ट कर गई, कहां पे माइग्रेट कर गई, बड़े बड़े स्टेट्स में जहां पे डेवलपमेंट हो रही थी। तो अब उनमें स्टेट्स में लोग ज़्यादा हैं, उनको ज़्यादा पैसा चाहिए मैनेज करने के लिए, राइट। तो इस वजह से इन्होंने क्या करा, पॉपुलेशन 1971 पे ले ली, उसको 17% क्राइटेरिया दे दिया, और डेमोग्राफिक चेंज एज पर 2011 सेंसस को माइग्रेशन एस्पेक्ट को मद्देनजर रखते हुए 10% दे दिया। तो मतलब टोटल कितना हो गया, 17 प्लस 10 27%, राइट। लेकिन इन्होंने क्या करा, अभी प्रेसिडेंट जी ने बोला है कि भाई आप देखो देश आगे जा रहा है तो 2011 वाला जो सेंसस है उसके बेसिस पे आप लीजिए, लेकिन फिर तो क्लियर क्लियर कट जो सदर्न स्टेट्स थी उनको लॉस हो जाता। तो इन्होंने क्या करा, पॉपुलेशन एज पर 2011 सेंसस ही ले ली, पर ये बोले more population is more money, मतलब 15% देंगे, लेकिन हम सदर्न स्टेट्स को बेनिफिट कैसे पहुंचाएंगे, हम उसके लिए एक अलग से क्राइटेरिया ऐड कर रहे हैं। हम एक क्राइटेरिया रख रहे हैं डेमोग्राफिक परफॉर्मेंस का, मतलब जितना जिस स्टेट का टीएफआर ज्यादा होगा, जितना किसी भी स्टेट का टोटल फर्टिलिटी रेट ज्यादा होगा, उसको उतना कम डिवोल्यूशन मिलेगा। या दूसरी भाषा में जितना किसी भी स्टेट का टीएफआर कम होगा, टोटल फर्टिलिटी रेट कम होगा, उतना उसका जो पैसा मिलेगा उसको ज्यादा मिलेगा। तो इस क्राइटेरिया को दे दिया गया है 12.5%। ठीक है जी। चलिए आगे फॉरेस्ट कवर, ठीक है, क्योंकि देखो मोर फॉरेस्ट, जितने ज्यादा फॉरेस्ट होंगे उतनी ज्यादा उस स्टेट को पैसा मिलेगा। रीजन इसके पीछे कि भाई कई स्टेट्स ऐसी थी जिन्होंने अपना फॉरेस्ट क्लियर करके वहां पे इंडस्ट्री लगा ली, अब तुम इंडस्ट्री से कमा रहे हो, है ना, लेकिन कई स्टेट्स ने अपना फॉरेस्ट बरकरार रखा तो उनको रिवॉर्ड मिलना चाहिए। फॉरेस्ट एंड इकोलॉजी को कितना मिला है, 8%। ठीक है जी। यहाँ पे फॉरेस्ट एंड इकोलॉजी का जो प्रतिशत था वो बढ़ा दिया गया है, अगेन 12.5%। एंड लास्टली वो स्टेट्स जिन्होंने अपना टैक्स कलेक्शन इंप्रूव करा है, पर कैपिटा टैक्स कलेक्शन, मतलब पर कैपिटा लेट से आप मान लीजिए कि भाई एक किलोमीटर का रेडियस है, उसमें से किस स्टेट ने अच्छा टैक्स कलेक्शन करा है, ठीक है, उस स्टेट को ज्यादा मतलब आप पैसा दोगे, right. So tax effort, states who have improved their per capita tax collection in the last 3 years get more money, 2.5% इसका क्राइटेरिया रखा है। क्लियर? चलिए जी, तो यही हम जो बात कर रहे थे ये आप अपने बेसिकली समझ के लिए बेहतर तरीके से यहाँ पे देख पाओगे, बिल्कुल वही चीज़ जो हम लास्ट पे डिस्कस करके आए हैं। और अगर हम देखें कि भाई इफेक्ट रहा क्या है, है ना, what what has been the effect, तो हम क्लियरली देख सकते हैं जैसे Karnataka, Kerala south Indian states हैं, राइट। 14वां फाइनेंस कमीशन के बारे में लिखा है, फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन के बारे में लिखा है। इंक्रीज या डिक्रीज में Karnataka is facing a minus one point zero seven decrease, रीजन इज 2011 का सेंसस। उसके बाद Kerala again minus zero point five six, और प्रॉफिट में कौन है? बिहार 0.40। और अगर मैं आपको ये इम्बैलेंस और अच्छे ये देखिए, जैसे ये भी है, यूपी का growth rate, population growth rate twenty point zero zero one percent, Bihar का growth rate 25.1 percent, and growth rate आप सदर्न स्टेट्स का देख लीजिए, केरला, आंध्र प्रदेश 4.9 परसेंट, इलेवन पॉइंट वन परसेंट, है ना। तो इन्होंने एफर्ट करा है, बेचारों को लॉस भी हो रहा है। नाउ मूविंग फॉरवर्ड आपको मैं एक और, अ, मतलब दिखाता हूं कि पॉपुलेशन का कितना प्रभाव पड़ता है। यूपी मान लीजिए जितना भी इक्यालीस प्रतिशत का पैसा आया होगा, उस इक्यालीस प्रतिशत के पैसे में से सत्रह दशमलव nine three percent, seventeen point nine three percent सिर्फ यूपी लेके जा रहा है। इसका अगर कंपैरिजन करें पंजाब एंड हरियाणा जैसी स्टेट्स में साथ, पंजाब के पास है सिर्फ 1.79, हरियाणा के पास है सिर्फ 1.08, है ना। तो दिस इज द, अगर आप केरला के साथ भी करो 1.94, ये फर्क पड़ जाता है। एरिया एक बात मान ली, ठीक है, we have accepted the area. Area की भी अगर बात करें तो आप यूपी और राजस्थान देख लीजिए, राजस्थान यूपी से बड़ा है, यूपी is 17.93%, Rajasthan is 5.98%, is all because of population. ठीक है, तो हाँ फर्क तो है, southern states are also right to certain extent. चलिए उसके बाद फाइनेंस कमीशन का अगला काम होता है ग्रांट्स। तो इस फाइनेंस कमीशन ने लोकल गवर्नमेंट्स को ग्रांट दी है फोर पॉइंट, एलसीआर मतलब है लाख करोड़, 4.3 लाख करोड़ की फैक्ट्स एंड फिगर्स नहीं याद रखने। इसने रेवेन्यू डेफिसिट ग्रांट मतलब जितना खर्चा आमदन से ज़्यादा खर्चा कर लिया तो उसको पूरा करने के लिए 2.9 लाख करोड़ की, 2.9 लाख करोड़। डिजास्टर मैनेजमेंट जो आपने बोला था, है ना, एक दशमलव one point two lakh crore. Sector specific grants दी हैं 1.3 लाख करोड़ की और स्टेट स्पेसिफिक ग्रांट दी है 0.5 लाख करोड़ की। इस फाइनेंस कमीशन के बारे में एक चीज स्पेशल है, तेरहवां फाइनेंस कमीशन जैसे हमने यहाँ पे पढ़ा सेक्टर स्पेसिफिक ग्रांट देता था, चौदहवें फाइनेंस कमीशन ने सेक्टर स्पेसिफिक ग्रांट देनी बंद कर दी। ये चीज फिर से आके कंटिन्यू करी फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन ने, और फिफ्टींथ ये मैंने यहीं पे लिखा है, राइट। तो सेक्टर स्पेसिफिक मतलब सबसे ज्यादा हेल्थ को देंगे, फिर स्कूल एजुकेशन, फिर हायर एजुकेशन, फिर एग्रीकल्चर रिफॉर्म्स, फिर रोड्स, फिर जुडिशरी, फिर स्टैटिस्टिक्स एंड फिर एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स। चलिए लोकल बॉडीज, आपने देखा था कि भाई उन्होंने प्रेसिडेंट जी ने टर्म्स ऑफ रेफरेंस दिए तो काम तो करना पड़ेगा। लोकल बॉडीज के लिए बोला है कि भाई divide the grants between rural and urban bodies, मतलब पंचायत और म्यूनिसिपैलिटीज के बीच में जो ग्रांट्स डिवाइड करोगे उसकी रेशियो आप 67.5 रूरल को दोगे, पंचायत्स को दोगे, 32.5 म्यूनिसिपैलिटीज को दोगे, राइट। उसके बाद जितने भी तीन टायर्स हैं पंचायती राज के, है ना, वी हैव 3 लेवल्स, तो उन तीनों के तीनों को ग्रांट्स दोगे आप। डिजास्टर मैनेजमेंट के लिए जो फंड बनाने की बात हो रही थी, so set up disaster mitigation funds, दोनों लेवल पे बनाओ, नेशनल पे भी स्टेट पे भी। Cost sharing based on 75 ratio 25 for all states and 90 ratio 10 for Himalayan states, मतलब इस फंड में 75% सेंटर हिस्सा देगा एंड 25% जो पैसा है वो स्टेट्स देंगी, लेकिन नॉर्मल स्टेट्स। लेकिन जो हिली स्टेट्स हैं, हिमालयन स्टेट्स हैं जैसे सिक्किम, अरुणाचल, उनमें सेंटर 90% देगा, स्टेट्स 10% देंगी।
फाइनेंशियल मैनेजमेंट, वो बोले फिस्कल डेफिसिट, सेंटर अपना फिस्कल डेफिसिट जितना उसका जीडीपी है जो मैं आपको बता रहा था, उसका सिर्फ चार प्रतिशत उसका फिस्कल डेफिसिट होना चाहिए। मतलब कि भाई अगर मेरी आमदन सौ रुपए है, है ना, तो मेरा आमदन का मान लीजिए कि लेट से <clears throat> मेरा आमदन इज हंड्रेड, मेरा खर्चा इज एक सौ आठ रुपीज, तो मेरा जो फिस्कल डेफिसिट या रेवेन्यू फिस्कल डेफिसिट कितना हो गया, इट्स आठ रुपीज, है ना, आठ रुपए का डेफिसिट हो गया। तो ये कितना रहना चाहिए, मुझे एक सौ चार रुपए से ज्यादा नहीं खर्चने हैं, चार रुपए रहना चाहिए, वही बता रहा है वो, ठीक है। बाई ट्वेंटी ट्वेंटी सिक्स कंट्रोल कर लीजिए। और स्टेट्स का एक सौ तीन रुपए, तो ये बात बोल रहे हैं, ठीक है जी। एक इंडिपेंडेंट फिस्कल काउंसिल होना चाहिए जो फाइनेंशियल रिकॉर्ड्स को असेस करेगा। डिफेंस के लिए जो नॉन लैप्सेबल फंड बनाने की बात करी थी तो बोला establish a non lapsable modernisation fund for defence and internal security, जिसका नाम रखा जाएगा एम एफ डी आई एस। और उसका पैसा कहाँ पे रखोगे, जैसे आपके पास तीन अकाउंट्स होते हैं, जैसे आपका बैंक में अकाउंट होता है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के भी तीन अकाउंट हैं, consolidated fund of India, contingency fund of India and public accounts of India. इसका पैसा रखा जाएगा पब्लिक अकाउंट्स ऑफ इंडिया में। Moving forward, last thing, health, at least eight percent of states budget, क्योंकि सेक्टर स्पेसिफिक ग्रांट्स की बात करी गई है, तो स्टेट गवर्नमेंट का आठ प्रतिशत बजट हेल्थ के ऊपर होना चाहिए। And we have to constitute an all India medical and health services, right. तो ये थे जी, आई होप आपको फाइनेंस कमीशन अभी अच्छे से समझ आ गया होगा। Moving forward to the questions, चलिए करिए सॉल्व पहला question. Who of the following shall cause every recommendation made by the finance commission to be laid before each house of the parliament? मतलब फाइनेंस कमीशन की जो भी रिपोर्ट है वो पार्लियामेंट के सामने कौन पेश करता है? हमने क्या प्रोसीजर करा था, जरा लगाइए दिमाग, what will be the answer. जो बिल्कुल नॉन यूपीएससी वाले हैं वो भी सॉल्व कर लोगे। मतलब यूपीएससी के बारे में ना मेरा मानना ये है, हर एक चीज़ को जितने भी टॉपिक हैं अपने सिलेबस में उनको पढ़ने का एक तरीका होता है जो यूपीएससी के अकॉर्डिंगली तैयारी होती है, राइट। तो अगर आप सही डायरेक्शन में अपने लिमिटेड रिसोर्सेज के साथ उनकी मल्टीपल रिविजन के साथ पढ़ लोगे तो मेरा ये मानना यूपीएससी कर सकता है कोई भी, अगर आप में शिद्दत है तो। बाकी तैयारी एक बार सबको करनी चाहिए, नहीं भी हुआ तो you will be a very intellectual human. आपकी जो सोचने का नज़रिया है वो it will be very broad, you know, you will think about every aspect, हर एक चीज़ का social aspect, political aspect, economical aspect, आपका सोच बढ़ जाएगा। So correct answer is option number A, president of India. ठीक है जी, आगे बढ़े। चलिए, the functions of the finance commission are, क्या क्या करता है फाइनेंस कमीशन? पहला, to allow the withdrawal of money from consolidated fund of India. हमने पढ़ा जी कुछ ऐसा? नहीं, बिल्कुल नहीं। So answer one is wrong, ये तो गलत हो गया, करता ही नहीं ऐसा। To allocate between the states the share proceeds of taxes, कि भाई स्टेट्स के बीच में टैक्सेस के प्रोसीड्स को बांटना, yes very true.
Consider applications for grants in aid of the states, हमने देखा कि भाई हाँ ग्रांट्स इन एड भी देता है, very true. And last is to supervise and report on whether union and state governments are levying tax in accordance with the budgetary provisions. कि भाई ये बात जाके प्रेसिडेंट जी को बताना कि यूनियन या स्टेट क्या अपनी बजट के अकॉर्डिंगली टैक्सेस लगा रहे हैं, हमने कुछ ऐसी प्रोविजन देखी नहीं। Answer is wrong, correct answer होगा ऑप्शन नंबर, बताइए जल्दी से, ऑप्शन नंबर बी। इजी। चलिए let's move forward. With reference to 14th Finance Commission, which of the following statements are correct? 14वें फाइनेंस कमीशन की बात कर रहे हैं। It has increased the share of states in the central divisible pool from 32 to 42%. बताइए 32 से 42% शेयर इंक्रीज करा 14वें फाइनेंस कमीशन ने, यस और no? It has made recommendations concerning sector specific grants. 14वें फाइनेंस कमीशन ने ये तो करा था, लेकिन सेक्टर स्पेसिफिक ग्रांट 13वें ने करी थी, 14वें ने रोक दी थी, 15वें ने फिर से करी थी। So this is wrong, correct answer would be option number A, one only. ठीक है जी, अगले पे बढ़ते हैं। With reference to the Finance Commission of India, which of the following statements is correct? It encourages the inflow of foreign capital for infrastructure development. हमने कुछ करा कि बाहर बाहर से पैसा मंगाता है कैपिटल का? नहीं, कुछ भी नहीं, गलत गलत बात है। It facilitates the proper distribution of finances among the public sector undertakings. PSUs की बात करी हमने, कोई भी नहीं बात करी। PSUs मतलब जो भी आपकी गवर्नमेंट कंपनीज हैं बड़ी बड़ी। It ensures transparency in financial administration, कुछ भी देखा हमने ऐसा नहीं। एंड लास्ट ऑप्शन इज कोई भी इन तीनों में करेक्ट नहीं है। यूपीएससी का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, correct answer is option number D, कोई भी सही नहीं है। जितना हम पढ़ रहे हैं सही नजरिए से उतना ही है बस। चलिए, the primary function of the finance commission, बताइए जरा क्या है जी प्राइमरी फंक्शन इसका? Distribution of revenue between centre and states, annual budget को बनाना, प्रेसिडेंट को फाइनेंशियल मैटर्स के ऊपर एडवाइस करना, allocate funds to various ministries of union and states. बताइए क्या करा? Simple devolution, vertical horizontal distribution. Correct answer would be option number A. चलिए जी, so that was analysis for today's video. I hope you like it. आपको कोई भी डाउट है इसके रिलेटेड, आप स्टिल मुझसे G S underscore Gill zero seven, ये मेरा इंस्टाग्राम और टेलीग्राम का आईडी है, यहाँ पे आप मेरे से कांटेक्ट कर सकते हो। इसका पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए आप इस चैनल से कर सकते हो, टेलीग्राम पे G S underscore Gill U P S C, ठीक है। ये चैनल है, ये मेरे साथ पर्सनल बात करने के लिए कि sir what we should do, क्या कोई भी अगर आपको डाउट है तो। Thank you so much, see you guys, wish you all the best for the preparation.
studyiq IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।